हेलो नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Satya Excellent यूट्यूब channel पे। दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं एक नई वैकेंसी के बारे में, जो वैकेंसी निकल के आ रही है Goa Shipyard Limited की तरफ से। जैसे कि आप यहां पर देख सकते हैं, साफ साफ यहां पर जानकारी रखी गई है। इसके बाद आप थोड़ा सा नीचे आ जाते हैं तो इसमें सारी जानकारी आपको दी गई है, किन पोस्टों पर आपकी वैकेंसी निकल के आ रही है और क्या इसमें एज लिमिट मांगे गए, क्या क्वालिफिकेशन मांगे गए, सारी जानकारी यहाँ पर स्टेप बाय स्टेप ध्यान से देख लीजिएगा। और यदि आप फॉर्म को अप्लाई करना चाहते हैं तो कमेंट में ज़रूर बताइएगा कैसे फॉर्म को अप्लाई करना है, वो भी मैं आपको वीडियो बना दूंगा। और चलिए इसके बारे में आपको पूरी जानकारी देता हूँ स्टेप बाय स्टेप। उसके लिए आपको इसके ऑफिशियल वेबसाइट पे आना पड़ेगा, जहाँ पर आपको डिटेल्स में जानकारी दी गई है। इस वेबसाइट का लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिलेगा, जहां से आप इसकी आसानी से इस वेबसाइट पे आके इसके बारे में आप जान सकते हैं। जैसे कि आप यहां पर दोस्तों देख सकते हैं, साफ साफ यहां पर लिखा गया है Goa Shipyard Limited. Goa Shipyard Limited में आईटीआई पास विद्यार्थियों के लिए भर्ती आई, जिसकी पूरी जानकारी दी गई है, जिसमें यहाँ पर बहुत सारे पोस्टों पर जानकारी रखी गई है, जैसे कि जनरल फिटर, इलेक्ट्रिकल मैकेनिक और यहाँ पर आपको असिस्टेंट टेक्निकल और भी आपको बहुत सारे पद है, एटीसी यहाँ पर साफ साफ लिखा गया है। इसके बाद आप नीचे आ जाएंगे तो पदों की संख्या मेंशन किया गया है, जो कि यहाँ पर टोटल एक सौ सैंतीस पदों पर वैकेंसी निकल के आ रही है, जिसमें आपको सैलरी जो नोटिफिकेशन में जारी किया गया उसी के अनुसार आपको सैलरी दी जाएगी। योग्यता की बात करें तो यदि आप दसवीं पास है तो भी फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं, आईटीआई पास है तो भी फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं, या आपने डिप्लोमा कंप्लीट कर लिया है तो भी आप फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। उम्र इसमें क्या मांगेगी तो उम्र यदि आपका अट्ठारह है और अट्ठारह से अड़तालीस है तो आप फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं, कोई भी दिक्कत नहीं है। और इसमें आपको एस सी टी के अंतर्गत आते हैं तो पाँच वर्ष की छूट रखी गई है, और यदि आप ओबीसी के अंतर्गत आते हैं तो तीन वर्ष की छूट रखी गई है। उम्र जो काउंट किया जाएगा एक जनवरी दो हज़ार इक्कीस से काउंट किया जाएगा, तो इस चीज़ को भी आप नोट कर लीजिएगा। इसके बाद आवेदन शुल्क की बात करते हैं तो इसमें फीस रखा गया है दो सौ रुपये। यदि आप जनरल ओबीसी ईडब्ल्यूएस के अंतर्गत आते हैं तो दो सौ रुपये आपको फीस देना पड़ेगा, और यदि आप S C S T P W D के अंतर्गत आते हैं तो इसमें आपको कोई भी फीस देने की ज़रूरत नहीं है। सिलेक्शन जो इसमें होगा, टेस्ट होगा, इंटरव्यू होगा, उसके बाद आपका सेलेक्ट हो जाएंगे। इसमें अप्लाई जो आपका फॉर्म होगा ये ऑनलाइन ही अप्लाई होगा, ये फॉर्म आपका ऑफलाइन अप्लाई नहीं होगा, इस चीज़ को भी आप नोट कर लीजिएगा। जॉब लोकेशन की बात करें तो गोवा आपका जॉब लोकेशन होना चाहिए, और यहाँ पर ऑफिशियल जो वेबसाइट है इसका W W W dot Goa shipyard dot limited है, जहाँ से आप फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। आवेदन की तिथि की बात करें तो ये जो आपकी आवेदन तिथि प्रारंभ हुई है चार पाँच दो हज़ार इक्कीस से प्रारंभ हो चुकी है और चार छः दो हज़ार इक्कीस तक ही आपका फॉर्म भरा जाएगा, और फीस जमा करने की भी जो तिथि है चार छः दो हज़ार इक्कीस तक ही रखी गई है। अप्लाई जो फॉर्म है ऑनलाइन होगा और इसका नोटिफिकेशन आप डाउनलोड करना चाहते हैं तो लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन पर मिलेगा, जहां से आप जाकर आसानी से यहां पर डाउनलोड नोटिफिकेशन पे क्लिक करके डाउनलोड कर सकते हैं। और यदि आप इसके ऑफिशियल वेबसाइट पर जाना चाहते हैं तो यहां से क्लिक करके आप इसके ऑफिशियल वेबसाइट से भी जा सकते हैं। तो ये आपके ऊपर डिपेंड करता है। और यदि आपको कोई भी अदर जानकारी चाहिए तो कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं।